और जहाँ पे मैं जा रहा हूँ वहाँ पे मेरी पेटी बनने की बहुत ज़्यादा संभावना है। लेकिन देखो 25 किल हो चुके हैं 30 किल कैसे ना करे तुम्हारा भाई।
I struggle in this place, been in circles.
तो भाई लोग कैसे हो? तो यार welcome the back back the welcome और स्वागत है आपका एक ब्रांड न्यू गलत सीन से भरे पड़े बहुत ही ज़्यादा इंटेंस pubg the mobile game play video में, जिसमें यहाँ पे सोलो वर्सेस स्क्वाड भी करना पड़ेगा तुम्हारे भाई को। और इस मैच में भी 31 किल हो जाते हैं जैसे तैसे करके, तो यार इंटेंस कैसे नहीं होगा मैच। खैर फ़िलहाल जोर जाए हैं और बंदे आए हैं यहाँ पे।
मेरी गन दिखी थी हाँ पहली बार दो दो ऑटोमेटिक गन गई इधर।
और ये वाला मैच मैं बहुत ही ज़्यादा गुस्से में खेल रहा होता हूँ, क्योंकि देखो इससे पहले मैं जितने भी मैच खेला वो सारे के सारे ढंग के किल करता हूँ, उसके बाद ठिल जाता हूँ, कभी उतरते ही ठिल जाता हूँ। और एक बार यार 21 किल करके ठिला तो यार दिल टूट जाता है। तो मैंने बोला चाहे कुछ भी हो ये तो यार घुस के ही पेलेंगे इस मैच में।
लाल।
और हमारे इस भाई को गन नहीं मिलती तो यार बंदा हार मान जाता है और एक किनारे में कैंपिंग बिछा देता है। अब देखो अच्छा हुआ कि मैं साइड में देख लेता हूँ, क्योंकि जहाँ तक मेरे को पता था बेराउस में एक बंदा आया था लेकिन वो बाहर नहीं निकला कभी। तो यार देखो गन नहीं मिलती तो भग तो लो कम से कम, ऐसे खड़े होके तो पेटी ही बनेगी सीधा।
मारने
और इसी के साथ जॉर्ज खाली हो जाता है। अब देखो जब मैं ये खेल रहा था ना, उतरते ही सिर्फ तीन किल हुई है, और जब भी यार उतरते ही कम किल होती है, ज़्यादा किल करना बहुत ज़्यादा दिक्कतदायक हो जाता है। तो वहां पे मैं लूट के एक आध बॉट पेल के रोझोक पहुंच जाता हूं, और रोझोक में ये गाड़ी खड़ी मिलती है यहाँ पे, और बंदे भी मिलते हैं। और जॉर्ज ना सही यार कम से कम रोझोक में किल तो कर पा रहा हूं मैं। जॉर्ज में तीन ही बंदे आ रखे थे, तीनों की पेटी बना दी, सीधा यहां पे आया, अब एक बंदे को नॉक कर दिया है। लेकिन देखो जहां तक मेरे को लग रहा है तीन चार बंदे बैठे होंगे यहाँ पक्का, और एक बंदा घर के ऊपर भी चढ़ रखा है, तो क्यों ना नेट बर्बाद कर दिया जाए उस पे।
ओ मैं देख सकता हूँ इधर से लो।
और हमारे भाई इस घर पे बैठे बंदे को देख सकते हैं। तो मैं ऊपर जा ही रहा हूं, तो मैं पूछता हूं भैया किधर देख पा रहे हो? हमारे भाई बताते हैं ये यहीं खिड़की के बगल में खड़ा है।
आ गया आ गया। एक नीचे से आ रहा है।
और मेरे इस सस्ते स्प्रे की वजह से ना मेरे को अब दिक्कत होने वाली है, क्योंकि ये जो बंदा भगते हुए आया वो घर पे घुस चुका है।
और एकेएम वाले बंदे ने यार न जाने कहां कहां पे प्री फायर दिया, दरवाजे पे, घर के अंदर, दीवारों पे, हर जगह गोलियां पेल दी। लेकिन जैसे तैसे करके मैं फंस जाता हूं अंदर, लेकिन बाहर आके पेल देता हूं जैसे तैसे। और इसी के साथ यार रोजॉक भी खाली हो जाता है। तो झोर जुतरा रोजॉक आके पेल गया सबको, सात ही किलो रखे अभी, और सात किल से कद्दू कुछ नहीं उखड़ने वाला। तो यार यहां से जो भी होगा अंधा रसी होगा, और यहां से जब निकलेंगे बंदे ही बंदे मिलेंगे, पोचंकी जाएंगे बिल्कुल। लेकिन इससे पहले कि यार मैं पोचंकी जाऊं और वहां पे पेटियां बने एक दूसरे की, हम धड़ पैड़ बात कर लेते हैं हमारे स्पॉन्सर की। तो यार इस ऐप या फिर वेबसाइट का नाम है एक एक्स बैट, जिसकी मदद से आप कई सारे गेम्स जैसे कि क्रिकेट, फुटबॉल, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल और भी कई सारे स्पोर्ट्स या फिर ई स्पोर्ट्स में बैट बूट लगा सकते हो। और ऐसा नहीं कि यार आपने पैसा लिया और दे पटक के किसी भी टीम पे पेल दिया। यार दिमाग लगाओ, देखो कौन सी टीम बढ़िया खेलती है और आप दिमाग से पैसे अर्न कर सकते हो। साथ ही साथ इसमें आपको सात हजार रुपए तक का बोनस मिलेगा आपके पहले डिपॉजिट में, अगर आप मेरा प्रोमो कोड यूज करते हो, जो कि यार कमेंट सेक्शन में दिया गया होगा। तो यार आपको इस सब चीजों का शौक है तो इस ऐप को जरूर ट्राई करना, इसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी, बिल्कुल टॉप में।
ओके।
और यहाँ पे एक बंदा डीपी की सिर्फ एक गोली चलाता है, और देखो हम सबको पता है वो एक गोली गलती से चल गई है। मतलब यार बंदा आलस में बिल्कुल लेट के खेल रहा होगा और भाई के लेट के खेलने की वजह से मेरे को थोड़े और किल मिलेंगे। अब स्प्रे वगैरह देना बहुत बढ़िया लगता है यार, मतलब धड़ाधड़ गोलियां चलती है, गोलियां लगती है, मजा आता है देख के। लेकिन यहाँ पे मैं ये देखता हूँ कि यार बंदा pubg में भी लेटा हुआ है और भाई गोली लेट के चला रहे होते हैं, तो बंदे का सिर्फ सर दिखता है। मैं बोलता हूँ यार तीन ही गोली से काम हो जाएगा। खैर एक बंदा नॉक कर दिया, अब पूरी स्क्वाड ठिलानी है। अब देखो पोचनकी में कम से कम पचास घर पड़े होंगे, पचास घर, लेकिन इनको तो यहीं पे बैठना है कैंपिंग के लिए।
और एक लेफ्ट लॉल करेक्ट टाइम पे नीचे गिर गया मैं। अबे यार। नाइस।
और इन लोगों का आखिरी बंदा यही मेरे मुंह के सामने सांप बना हुआ होता है, और भाई सांप बन के मेरे ख्याल से नेट या फिर स्मोक करना चाह रहे थे। अब देखो जब आप लेट के नेट नूट खींचने की हरकत करते हो तो आपका हाथ हवा में उड़ जाता है। मैं देखता हूँ यार एक बंदा रेंग रहा है, वो भी हाथ उठा के। मैं समझ जाता हूँ यही आखिरी बंदा है, पेटी बनाओ इसकी। अब देखो चार बंदे यहाँ पे पेल दिए, लेकिन सीन क्या होता है आगे जो पोचंकी है ना वहां पे भी बंदे दबा के बैठे होते हैं। और देखो बाकी जगह का मुझे सही से नहीं पता, लेकिन पोचंकी एक ऐसी जगह है जहां बंदे बहुत ज्यादा कैंप करते हैं।
ओ हाँ हाँ स्क्वाड हाउस वाला।
लॉल एक मारा मैंने।
और यहाँ पे मैं नॉक वाले बंदे की पेटी बनाने की पूरी कोशिश करता हूँ, लेकिन यार बंदा बच जाता है और मेरी पेटी बननी थी यहाँ पे। अब देखो तीन चार बंदे कम से कम बैठे पड़े उस स्क्वाड हाउस में, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ नॉक टू करने की। और इनका एक बंदा बहुत ही ज्यादा चौड़ में डीपी डूपी पटका रहा था, तो हमारे भाई पे कार 98 होती है और बगैर गलती के भाई हेडशॉट पेल देते हैं। तो यार अब रस तो करना ही पड़ेगा।
डैमेज नहीं दिया मैंने। नेट कर रहे हैं प्री नेट्स है यहाँ पे। तीन कर रहा है तीन तीन। भाई कितने कर रहे हैं इतना इतना फट रहा है क्या इसका?
अब देखो जब हम लोग दूर थे ये पूरी चौड़ में डीपी वगैरह पटका रहे थे, लेकिन जैसे मैं घर के अंदर घुसता हूं यार इन्होंने दे नेट पे नेट कर दिए। और यहाँ पे मैं स्मोक में एडजस्ट करने की कोशिश कर रहा था और उल्टा मेरे पे एडजस्ट हो गया। मैं भैया लेफ्ट में गोली चलाए जा रहा हूँ, पूरी गोली पेल दी वहां पे। पता चलता है बंदा राइट साइड बैठा है और भाई ने मेरी हेल्थ की ऐसी तैसी कर दी। तो देखो नेट तुम्हारे भाई पे फिर से पड़े होते तो फिर से बर्बादी के लिए ऊपर फेंक देता हूं और ये लोग भग लेते हैं यहां से।
इसी साइड है शायद हाँ।
और जब भी मेरे साथ ये चीज होता है ना, मैं पूछता हूं यार क्यों। देखो इन लोगों ने जब हम दूर थे जोर से गोली चलाई, पेटियां बनाने की पूरी कोशिश करी, डीपी वगैरह सारी दबा के पटकाई, लेकिन जैसे ही हम पास आए मैंने बोला ठीक है यार फाइट लेना चाहते हैं, ठीक है हम भी फाइट करेंगे। जैसे मैं यहाँ पास पहुंचता हूं ये लोग भग के निकल लेते हैं। और ऐसा भी नहीं है कि यार भग के निकल ही जाएंगे, नहीं, भग के कैंपिंग करना इन लोगों को, और कैंपिंग बगैर फुट स्टेप वाली होती है। तो मैं बोलता हूँ यार ये तो टाइम दबा के बर्बाद करेंगे, हम निकल जाते हैं यहाँ से।
देख लॉल। पता नहीं दूर कहीं है।
और जैसे ही हम निकल जाते हैं यार बंदे लोग डीपी पटका रहे हैं, ठीक है। तो मैं तो हूं ही ढीठ, मैं बोलता हूँ यार डीपी चलाई है, क्या पता दोबारा से फाइट लेना चाह रहा हूं बंदा। देखो मैं दोबारा पोचंकी पहुंचता हूं, कहीं नामो निशान नहीं है, ना कोई फुट स्टेप ना कोई गोली, कुछ नहीं भाई, बिल्कुल साइलेंट कैंपिंग। और जब भी ऐसा होता है मैं दोबारा से दूसरी बार अपने से ये पूछता हूं कि यार आखिर क्यों।
ऐसी हरकत क्यों करते हैं लोग? ठीक है यार, कैंपिंग करना था, ठीक है करो यार, हम जा चुके हैं, उसके बाद डीपी क्यों चला रहे हो? खैर उसके बाद वो दोबारा निकलते हैं, अब वो दोबारा डीपी चलाता है, लेकिन यार अब अब ना हो पाएगा मेरे से, मैं निकल जाता हूं वहां से।
की। नीचे मारो नीचे मारो। अबे यार। पूरा नीचे पेड़ पे।
और यहाँ एक बग्गी के पीछे एक और बग्गी होती है और दोनों बग्गी में दो दो बंदे बैठे पड़े हैं। मतलब यार इन लोगों ने मेरे ख्याल से यहाँ पे एक कार छोड़ दी और दो बग्गियां उठा ली, पेट्रोल खत्म हो गया होगा। खैर दो बंदों को तो मैं पेल ही चुका हूं, एक को नॉक नुक कर दिया है। अब देखो जो स्मोक है उसके बगल में एक बड़ा सा पत्थर पड़ा है और वहीं पे बंदे लेटे लूटे रिवाइव कर रहे हैं।
कौन से पत्थर पे?
Enemies ahead!
अब यहाँ पे मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता कि ये लोग भी मेरे से बच के भग जाएं या कहीं खतरनाक कैंपिंग कर दें, इसलिए मैं ओपन से भगता हूं इन्हें पेलने।
क्या आ जाना भाई साहब लॉल।
और एक ही सपरे में दोनों बंदे लॉबी चले जाते हैं। उसके बाद मैं अपनी किलो की तरफ देखता हूं, मैं देखता हूं यार 18 किल हो चुके हैं। अब देखो किल 18 हैं और बंदे 22 बाकी हैं। इससे ना थोड़ी उम्मीद जगती है कि यार आखिरकार आखिरकार जाके मैं एक ढंग का गेम निकाल पाऊंगा। बस कोशिश यही करनी है कि chicken चुकन कर दूं।
गाड़ी? गाड़ी आई ऊपर। ड्रॉप है बे गाड़ी आ गई ड्रॉप।
अब ऊपर पहाड़ी पे जहां पे हम पहले थे वहां पे एक गाड़ी आ जाती है और वहां पे ड्रॉप भी हुआ होता है। तो हमारे भाई की फटके चार हो चुकी है, क्योंकि देखो यहाँ नीचे रहेंगे और वो लोग उधर ऊपर रहेंगे तो वो 100% पेटी बनाएंगे। तो हमें क्या करना चाहिए, हमें यहाँ से टाइम रहते निकल लेना चाहिए। अब देखो पहले मैं सोच रहा था कि यार आखिरकार जाके chicken चुकन कर लूं, ढंग से निकाल लूं गेम को। उसके बाद मैं देखता हूं यार 18 किल 22 अलाइव, 30 किल गेम प्ले बन सकता है ये। तो यहाँ पे मैं ओपन में गाड़ी रोकता हूँ, ये गाड़ी के नाम पे ये जो बग्गी एक मजाक है, इसे यहाँ ओपन में रोकता हूँ और ऊपर धड़ पेड़ गोलियां चलाना चालू करता हूँ, क्योंकि यार ड्रॉप की गन मेरे को भी चाहिए।
लॉल।
और यहाँ पे मैं अपने सस्ते M4 से कुछ नहीं उखाड़ पाता, लेकिन हमारे भाई कार 98 चटका देते हैं। अब देखो, चाहे लो ग्राउंड हो, चाहे हाई ग्राउंड हो, चाहे उन पे ग्रोजा पड़ी हो, रश तो मुझको करना ही पड़ेगा। तो मैं अपनी ये सस्ती बग्गी उठाता हूँ और इस पहाड़ी के ठीक नीचे रोकता हूँ और गोलियाँ पेलता हूँ।
लॉल। टू का फोर एक्स तो मुझे दिख ही नहीं रहा।
और हमारे ये भैया नीचे गिरा हुआ ड्रॉप लूट के मस्त बिल्कुल ऊपर जाने की कोशिश में थे, लेकिन यार M4 का सस्ता स्प्रे काम कर जाता है। अब देखो, एक बंदे की मैं पेटी बना ही चुका हूं, तो टाइम आ चुका है घुस के पेलने का, लेकिन बग्गी है तो यार थोड़ा दूर ही रोकेंगे।
ये रहा। What the यार।
और एक चीज मैं देख पा रहा हूं यार कि हर एक स्क्वाड में एक ना एक बंदा ऐसा होता है जो चाहे कुछ भी चल रहा हो यार, वो सांप जरूर बना होगा। मतलब यहाँ पे इसके टीममेट्स की मैंने पेटियां बना दी, बंदा अभी तक लेटा पड़ा है और आखिर में दिख भी गया तो भाई की भी पेटी बन गई। खैर यहाँ पे मैं काफी देर रुक के लूटता वगैरह हूँ और आखिरकार निकलने की कोशिश कर रहा होता हूँ, फिर ये होता है।
वाओ। अबे यार मैं लो हूँ।
और ये ग्रोजा वाला बंदा न जाने कितने सालों से यहाँ पे लेट के बैठा होगा।
मैं राइट जा रहा हूँ, नेड करेगा ये अब गाड़ी पे। एक ही था।
अब हमारे भाई यहाँ पे दिमाग में कुछ ज्यादा ही जोर दे रहे होते हैं। हमारे भैया देखते यार ये इतने डिग्री में था, ओह ये यहाँ पे लेटा हुआ था, 4 सेकंड हो चुके हैं, अब ये नेट करेगा, ये पक्का नेट करेगा। ठीक है, मैं बोलता हूँ अरे कद्दू का नेट, बंदा फिर से सांप बन जाता है। ये कहावत सही है यार, एक बार का सांप हमेशा का सांप। और ठीक, ठीक है, ये, ये अभी बनाई है मैंने, लेकिन हाँ वो बंदा सांप ही बना होता है, तो उस सांप की पेटी बना दी। अब यहाँ घर के बंदों को पेलने आया हूं।
अबे गाड़ी में बैठा हुआ। ओ भाई मुझे कहीं से पड़ी लॉल।
और यहाँ पे कोई गाड़ी में बैठा होता है और ये लोग न जाने कहाँ जाने की कोशिश कर रहे थे। मतलब यार इन पे जोन भी है, सब कुछ है, chicken हलवे की तरह मिल रहा है इन्हें, लेकिन यार गाड़ी में रह के न जाने क्या ही सीन कर रहे थे। खैर डैमेज देता हूं और पेल नहीं पाता किसी को मैं।
बग्गी लेफ्ट से। ऊपर हिल, हिल पे बग्गी।
इधर कहीं भग गया।
Enemies ahead!
और वो छत के ऊपर का सीन देख के ना मैं थोड़ा सहम टाइप जाता हूँ। एक छत पे तीन तीन बंदे बैठे हैं, तीनों के तीनों ने मेरी तरफ पे स्कोप खोला है। तो मैं बोलता हूँ यार अभी ना हो पाएगा, मैं पीछे जाता हूँ और दूसरी खिड़की से पीक करता हूँ।
ओ पीछे भी बंदा है। अभी पीछे गया पीछे था।
अब हमारे ये बग्गी वाले भाई जूस में गाड़ी तो ठोक देते हैं, लेकिन सीन क्या होता है जब बंदा गाड़ी से कूदता है ना, वो सीधा मेरे मुंह के सामने कूदता है। मतलब भाई को लगा होगा यार मैं दीवार का कवर दूंगा, अब दीवार का कद्दू भी नहीं पता, मेरे मुंह के सामने होता है बंदा। और उसी के साथ साथ यहाँ पे एक झाड़ी में लेट के एक सांप एम टू फोर से स्नाइपिंग कर रहा होता है। अब ये सांप वाले स्नाइपर को तो पेल दिया, अब घर वाले बंदों की बारी।
किधर ना?
अब देखो जहां तक मेरे को पता है उस घर में सौ प्रतिशत चार बंदे बैठे पड़े हैं और जहां पे मैं जा रहा हूं वहां पे मेरी पेटी बनने की बहुत ज्यादा संभावना है। लेकिन देखो पच्चीस किल हो चुके हैं, तीस किल कैसे ना करे तुम्हारा भाई। तो हाँ इस घर पे आ चुका हूं, इस घर के ऊपर चार बंदे बैठे पड़े हैं और मेरा टीममेट भी बहुत ही जल्द खिलने वाला है यार, भाई की इसी घर पे पेटी बना दी जाएगी। देखो क्या सीन होते हैं।
मैं लेफ्ट जा रहा हूँ। अबे एम के यार। दरवाजा खोल दरवाजा खोल। तू अपना खेल ले अपना खेल ले मैं इधर ही हूँ मैं देख इधर हूँ।
और ये बात सुन के ना कसम से दिल पे दर्द होता है जब आपका टीममेट ये बोलता है ना कि भाई तू अपना खेल, मैं नहीं बच पाऊंगा, बहुत दुख होता है। लेकिन यार बदला तो ले ही सकते हैं। तो यहाँ पे डेढ़ आईक्यू गेम प्ले करके मैं स्मोक कर देता हूं, मुझे नहीं पता क्यों।
अभी इधर देखने नहीं आया वो। अपना खेल अपना खेल मेरे वाले में। लेफ्ट बालकनी आ गया। खुदा।
और यहाँ पे मैं ये बात समझ जाता हूँ कि यार हलवा नहीं चल रहा है, वो बंदा ठीक उसी खिड़की पे डीपी पेल रहा है जहाँ पे मैं खड़ा हुआ था। मेरे ख्याल से जिसकी मैंने पेटी बनाई उसने बोला यार प्री फायर तो स्मोक में एडजस्ट करो, लेकिन मैं दीवार के पीछे था और मैं सोचता हूँ यार एक बार ये डेढ़ आईक्यू गेम प्ले काम कर गया तो दोबारा स्मोक कर दूंगा, लेकिन ये जो दूसरा स्मोक बनाया है इससे कद्दू कुछ नहीं उखड़ेगा।
जी जी लेट्स गो.
और ये लोग ये गलती करते हैं कि यार मेरे को हलवे में ले लेते हैं। इन्हें लगता है यार मैं अकेला बंदा बाकी हूं तो कोई भी कहीं से भी कूदा फांदी करेगा और मेरी पेटी बना देगा। अब देखो ये मेरी पेटी बना भी देते, लेकिन यार मेरे पे ग्रोजा पड़ी है, मजाक नहीं चल रहा इधर पे।
रोड से आ रहा है।
और ये बचे हुए बंदे आपस में लड़ भिड़ के यार मेरा वो जो तीस किल का सपना था ना उसे तोड़ने की पूरी कोशिश करते हैं। लेकिन देखो अब सीन क्या है, यहाँ दो बंदे जिंदा हैं और एक तो यार जोन से ही ठिल जाएगा, लेकिन आखिरी वाले को ठिलने नहीं देंगे बिल्कुल।
एक गया बे। ओके लेट्स गो.
और लगभग हमेशा की तरह ये जोन मेरे को फिर से गलत सीन देता है। यहाँ पे मैं अच्छा खासा बत्तीस किल कर सकता था, लेकिन ब्लू जोन यार एक बंदे को बाहर ही ठिला देता है, जिसकी वजह से सिर्फ इकतीस किल होते हैं। लेकिन सही है यार, इकतीस किल भी सही है, मजा टाइप आ गया। तो बस भाई लोग यार आज के वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते ये वन वी थ्री था या फोर था, इसके लिए लाइक लुइक ठोकना मत भूलना बिल्कुल यार। इस नीले जोन की तरफ नीला टैप कर दो, और अगर आप यहाँ पे नए हो तो यार करो सब्सक्राइब और भी ऐसे इंटेंस गलत सीन मेरे और जोन के पंगे देखने के लिए। और ये वन वी फोर टू तो चलता रहता है यार। तो आज के वीडियो में इतना ही भाई लोग यार, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जाते जाते वन एक्स बैट चेकआउट करना मत भूलना, उसकी लिंक कमेंट सेक्शन में होगी बिल्कुल टॉप में। तो कल मिलते हैं यार, बाय बाय।